Hello friends, I am Nisha Nisha food craze में आप सबका स्वागत है। तो आज निशा की रसोई में बनाने जा रही हूँ मक्के के आटे की मसाला पूड़ी, जो कि आलू के साथ बनाएँगे, बिल्कुल कचौड़ी वाले स्वाद में। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने ढाई कटोरी मक्के का आटा चाल के ले लिया है, जो बिल्कुल महीन वाली चलनी हो उससे ही चालिएगा। और डेढ़ कटोरी मैंने गेहूँ का आटा लिया है, क्योंकि जब हम इसमें आलू डालेंगे और मक्के के आटे में, इन दोनों के लिए थोड़ी सी बाइंडिंग के लिए मुझे गेहूँ का आटा मैंने डाला है। और यहाँ पर मैं एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ पे कस्तूरी मेथी डालूँगी। इससे आप कोई भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी, सूखी सब्ज़ी खाएँ या फिर ऐसे ही चाय के साथ खाएँ, इतना टेस्टी ये मक्के के आटे की मसाला पूड़ी लगेगी जो आपको बहुत टेस्टी लगेगी। और यहाँ पर एक चम्मच मैंने लाल मिर्च डाली है, तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे ये आधा चम्मच करीब हम अजवाइन डालेंगे, जिससे कि इसका फ्लेवर और स्वाद बढ़ जाता है। और साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पर स्वाद के हिसाब से जितना आप सामान लीजिएगा उस हिसाब से नमक डाल लीजिएगा। और आप चाहें तो गेहूँ का आटा और मक्के के आटे को बराबर हिस्से में रख सकते हैं। और यहाँ पर डालूँगी आधा चम्मच मैं गरम मसाला। और उसके बाद हम यहाँ पे डाल लेंगे, इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है फ्रेंड्स। और उसके बाद हम यहाँ पे डालने जा रहे हैं थोड़ी सा आमचूर पाउडर, जिससे कि ये आप मसाला पूड़ी बोलिए या फिर मक्के के आटे की कचौड़ी बोलिए, बहुत टेस्टी लगती है। आप ट्रैवल में ले जाओ, सुबह चाय में या शाम के नाश्ते में आप बना सकते हो, बहुत टेस्टी लगती है। बच्चों को लंच या टिफ़िन में दे सकते हैं, जो कि बहुत ही हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। तो यहाँ पर चार से पाँच आलू को मैंने कद्दूकस करके ले लिया है, क्योंकि ये मॉर्निंग में मैं बना रही हूँ तो जल्दी का टाइम जल्दी है, मॉर्निंग में सबको लेट होता है। फटाफट ये गर्म ही गर्म आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है और उन्हें आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अच्छे से पहले इनको हमें अच्छे से मिक्स करना है कि सारे इंग्रेडिएंट हमारे अच्छे से पूरे आटे में मिक्स हो जाए। और हाथों से टाइटली हाथों से इसे मसलना है कि जो आलू है ना बिल्कुल अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। और उसके बाद हमें यहाँ पे डालना है ऑयल। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे दो से तीन बड़े चम्मच मैंने ऑयल डाले हैं, मतलब जो खाने वाला स्पून होता है ना, बस वही चम्मच से हमने दो चम्मच डाल, तीन चम्मच डाले हैं। आप चाहे तो इसे छोड़ भी सकते हैं। और नॉर्मल पानी लेकर इसे हम जैसे पूरी का सख्त आटा तैयार करते हैं, बिल्कुल वैसे ही हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के बिल्कुल सख्त आटा तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा आटा अच्छे से रेडी हो गया है। अब आपके पास टाइम है तो इसे 10 मिनट रेस्ट पे रख दीजिए, मगर मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है कि मुझे जल्दी जल्दी नाश्ता रेडी करना है। तो यहाँ पर मैं फटाफट इसकी पूड़ियाँ बनाना स्टार्ट करूँगी। तो जैसे नॉर्मल आप पूड़ी बनाते हो, कचौड़ी बनाते हो, उसी तरह से बनाना है। थोड़ी थोड़ा सा बस फ्रेंड्स इसको थोड़ा सा मोटा ही रखना है। आप परथन लगा के आटे का, सूखा आटा लगा के या फिर ऑयल लगा के भी इसे बेल सकते हैं। तो मेरे पास अभी फ्रेंड्स टाइम नहीं है तो इसलिए मैं रेस्ट पे नहीं रख रही हूँ। अगर आप रेस्ट पे रख लोगे ना तो ये और अच्छी बनकर रेडी होगी। तो यहाँ पे देखिए इतनी मोटी रखनी है। आप इसे पतला भी कर सकते हो, मगर थोड़ी मोटी होती है तो खाने में अच्छी लगती है गरम गरम। तो ऑयल गर्म होने के लिए मैंने रख दिया है और ये पूड़ी को मैं अच्छे से तल लूँगी। बहुत टेस्टी लगते हैं। बच्चों को आप ये दीजिएगा, बच्चे कचौड़ी समझ कर इसे खाएंगे। ये इतनी टेस्टी लगती है, बिल्कुल कचौड़ी वाला स्वाद आएगा। और ये देखिए पूरी कितनी अच्छे से ये फूल गई है अच्छे से, और इसे अलट पलट के हम सेक लेंगे। और फ्रेंड्स इस पूड़ी की जो मसाला पूड़ी है मक्के के आटे की, इसकी ये खासियत है कि ये इसी तरह फूली रहेगी। ठंडी रहने पे भी बिल्कुल ऐसी गुब्बारे जैसी फूली फूली सी रहती है। और सारी पूड़ियाँ हमें इसी तरह से रेडी कर लेंगे। तो गर्मा गर्म हम सब्जी, आलू मटर की सब्जी के साथ इसे सर्व करेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्लेटिंग कर दी है, फटाक से मैं दे देती हूँ नाश्ता। फिर उसके बाद दूसरी तीसरी पूड़ी, सारी पूड़ियाँ ऐसी ही हमको रेडी कर लेनी है। आप चाहें तो इसे लाइट कर सकते हो, थोड़ा सा डार्क भी कर सकते हो, जैसी आपको पसंद हो। करारी अलट पलट के इस तरह से सेक लेना है और बिल्कुल फूली, जैसे मैं बना रही हूँ फ्रेंड्स, इस तरह बिल्कुल फूली फूली बनेगी और बहुत टेस्टी लगेगी। तो एक बार इस मक्के के आटे की मसाला पूरी आलू वाली आप ज़रूर ट्राई करिएगा। कोई भी सब्जी हो, कोई भी ग्रेवी हो, बच्चे ऐसे ही खाना पसंद करेंगे बिना सब्जी के। तो ये बहुत टेस्टी लगती है। अभी ये करारी करारी सी है, सॉफ्ट भी है और ठंडे होने पे भी फ्रेंड्स ये बिल्कुल सॉफ्ट बनी रहती है, बहुत ही अच्छी लगती है। तो ये रेसिपी आप ट्राई करना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं या फर्स्ट टाइम विजिट किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching this video. Bye.